Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. So आज मैं आपको बताने वाली हूँ किस तरह से आपको जो है आइनिंग करनी है। तो आइनिंग की बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स जो है मैंने पिछली वीडियोस में आपको बताए हैं, बट फिर भी कई लोगों को जो है बहुत सारे जो है डाउट्स होते हैं, स्पेशली Smoothning Rebonding को लेके कि उनको किस तरह से जो है Smoothning Rebonding जो है करनी है। कि बहुत सारे लोगों को डाउट्स हैं या उनकी क्वेरीज हैं कि वो स्मूथनिंग और आइनिंग में बहुत अच्छी तरह से जो है आइनिंग करते हैं रिबॉन्डिंग में, बट फिर भी उनका जो बालों का शाइन है वो अच्छी तरह से नहीं आता है। जो रिज़ल्ट वो सोच के चले हैं कि उनका जो रिज़ल्ट है हेयर्स का रिज़ल्ट बिल्कुल जो स्मूथ आएगा, शाइनिंग हो गई उनके हेयर्स, बट वो रिज़ल्ट नहीं आ पाता है। तो मैं आज जो है उसकी सारी क्वेरीज जो है आपकी जो है क्लियर करने वाली हूँ। तो सबसे पहले जब आपने जो है आइनिंग जब आप स्टार्ट करोगे, सबसे पहले जो है आपको फोर सेक्शनिंग ज़रूरी है। कोई भी आप हेयर का वर्क कर रहे हो तो सबसे पहले भाई आपको फोर सेक्शनिंग करनी आनी चाहिए। तो फोर सेक्शनिंग यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने फोर सेक्शनिंग की है। उसके बाद जो है मैं सेक्शन ले रही हूँ, मीडियम तो टू थिक सेक्शन जो है ले रही हूँ, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं ले रही हूँ, एक मीडियम सा जो है सेक्शन ले रही हूँ। एंड उसके बाद जो है मैं उसको आइनिंग कर रही हूँ। तो सबसे पहले जब आप क्या करोगे, मैं आपको अगले सेक्शन में जो है प्रॉपर आपको बताऊँगी कि किस तरह से जो है आपको करना है। तो सबसे पहले आपको जो है मीडियम टू थिक सेक्शन जो है आपको उठाना है अपने हेयर्स का। उसके बाद जो है अगर हेयर की जो विड्थ है वो ज़्यादा है तो आप हेयर की विड्थ में से दो सेक्शन कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने जो है आ, सेम वही चीज़ जो है अप्लाई की है और यहाँ पे सबसे पहले मैंने जो है रूट क्लियर किए हैं। तो आप सभी को जो है ये technique हमेशा करनी है। जब आप फ्रंट जो है उसका सेक्शन क्लियर करोगे उसके बाद जो है आपको लेंथ के ऊपर आना है। तो सबसे पहले आप जब आप कोई भी सेक्शन ले रहे हो तो उसका रूट आपको जो है क्लियर करना है अच्छी तरह से। मैक्सिमम थ्री टू फोर टाइम जो है आपको रूट के साइड से आपको जो आइनिंग करनी है अच्छे तरीके से। एंड आपका जो हैंड की ग्रिप है बहुत अच्छी होनी चाहिए एंड बिल्कुल भी लूज़ नहीं छोड़ना है, बिल्कुल दबा के जो है आपको आइनिंग को जो है हेयर्स के ऊपर चलाना है, क्योंकि यहीं से जो है आपके हेयर के ऊपर जो है शाइन आना स्टार्ट हो जाती है। क्योंकि जितना आप जो अच्छे से अपना हार्ड वर्क करोगे हेयर्स के ऊपर, उतनी जो है आपके हेयर्स के ऊपर शाइन आएगी। एंड आप क्लाइंट को बता भी सकते हो कि जब आप आइनिंग करोगे तो हल्के से बाल जो है उनके खिंचेंगे। तो कई लोगों को जो है कंप्लेन होती है कि उनके बाल जो है बहुत खिंचते हैं आइनिंग करने के टाइम। तो भाई जब हम बालों को सीधा कर रहे हैं तो बालों का खिंचना जो है एक लाजमी भी ही आप मान सकते हो कि बाल खींचेंगे ही खींचेंगे जब आपकी आइनिंग और हो रही है। बट कुछ technique है जिससे आप जो है अपने क्लाइंट के बाल या अपने बाल जो है खींचना कम कर सकते हो। तो उसमें जो है आपको डिग्री का ध्यान रखना होता है। तो हर एक एंगल की जो डिग्री है वो अलग है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले मैंने जो उसकी 90 डिग्री क्लियर की है। उसके बाद जो है मैं उसकी लेंथ के ऊपर आई हूँ। तो लेंथ जो है मैं बिल्कुल ज़ीरो डिग्री पे के ऊपर जाके जो है कर रही हूँ, कोई भी एंगल नहीं है। तो लेंथ को मैं जो है हमेशा ज़ीरो डिग्री के ऊपर करती हूँ। आप भी ट्राई करें कि आप लेंथ को जो है हमेशा ज़ीरो डिग्री पे करें। इससे क्या होगा, आपके बाल जो कम खिंचेंगे एंड आपको आसानी हो जाएगी आयनिंग करने में। एंड सेम technique आपको वही करनी है। सेम आपको रूट से जो है अच्छी तरह से क्लियर करना है। थ्री टू फोर टाइम आप कर कर सकते हो। उसके बाद जो है आपको लेंथ के ऊपर आना है एंड कॉम जो है हमेशा आपके हाथ में होनी चाहिए क्योंकि बहुत ज़्यादा जो गर्म होती है आइनिंग एंड उस वजह से जो है आपके हाथ भी जो है बर्न हो सकते हैं। तो कभी भी आपको जो कॉम नहीं छोड़ना है एंड आइनिंग करके आपको डायरेक्ट जो है बाल को कभी भी नहीं जो है ग्रिप करना है, उससे आपके हाथ जो है आ, मतलब आपके हाथ में बर्न हो सकता है। तो यहाँ पे मेरे क्लाइंट के बाल जो है हल्के से खिंच गए थे तो भाई थोड़ा बहुत तो होता ही है। उसके बाद यहाँ पे मैं आप देख सकते हैं मेरे जो क्लाइंट है उसका जो पीछे वाला एरिया है जो बैक सेक्शन है तो यहाँ पे हमारे बालों का जो डेंस है बहुत ज़्यादा होता है। तो ज़बरदस्ती नहीं करनी है आपको जो है दो सेक्शन आप ले सकते हो, डिवाइड कर सकते हो। उसके बाद जो है अलग अलग सेक्शन को आप जो है आइनिंग करके छोड़ सकते हो। तो यहाँ पे सेम मैं जो है कर रही हूँ रूट क्लियर। रूट के बाद जो है मिड तक आ रही हूँ, मिड के बाद जो मैं उसको लेंथ तक ले जा रही हूँ। एंड आप देख सकते हैं maximum five to six time जो है एक सेक्शन पे मैं जो है आइनिंग कर रही हूँ। एंड आइनिंग करने के बाद आप देख सकते हैं किस तरह से उनके बालों में जो है शाइन है। तो जब आप आइनिंग जो फर्स्ट टाइम में ही स्मूथनिंग या रिबॉन्डिंग में अच्छी तरह से करते हो तो आपको सेकंड टाइम वॉश करने के बाद, न्यूट्रलाइज़र लगाने के बाद आपको नीड ही नहीं पड़ेगी कि आप दोबारा से आइनिंग करो। सो, मेरा यही मानना है आपको आइनिंग जो है रिबॉन्डिंग क्रीम के बाद जब आइनिंग कर रहे हो बहुत अच्छे से टाइम लगा के आपको जो है आइनिंग करनी है। एक सेक्शन में आपका 15 टू 20 मिनट्स भी लग सकते हैं according to hair dense, according to hair length. तो यहाँ पे मेरे एक सेक्शन में मैक्सिमम 15 टू 16 मिनट लगे थे क्योंकि मैं पूरा वीडियो जो है रिकॉर्ड कर रही थी। तो आप देख सकते हैं किस तरह से जो है रिजल्ट आया, बिल्कुल शाइनिंग है हेयर्स के ऊपर। एंड कोई भी जो है इसमें मैंने कुछ भी अभी यूज़ नहीं किया है, सीरम भी यूज़ नहीं किया है। तो I hope so आपको मेरी वीडियो अच्छी।